Khushi boutique चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिजाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपको salwar ke niche ki silai lagana बताऊंगी। जैसे हम यहाँ नीचे से सिलाई लगाते हैं poncha बना के रेडी करके, उसके बाद में जो सिलाई लगाते हैं तो यहाँ से टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है ज़्यादा घेर के कारण। तो ये सिलाई लगाना मैं आपको बताऊंगी कि हमें इस तरीके से लगानी चाहिए। तो देखिए, हमें साढ़े छः इंच का poncha रखना है और यहाँ से साढ़े सात का, यहाँ से यहाँ में एक इंच का फर्क होना चाहिए इस तरीके से। और इसके बाद में मैं आपको सिलाई लगा के दिखाती हूँ कि हमें नीचे की सिलाई कैसे लगानी चाहिए। इसको हमें ज़्यादा तिरछा नहीं करना है, इसको हम ज़्यादा तिरछा करेंगे तो यहाँ से कोना निकल जाएगा। यहाँ तक हमने सिलाई लगा दी है जहाँ तक हमने निशान लगाया था। अब देखिए, आगे की सिलाई हम यहाँ से ऐसे रख के करेंगे। हमें इस कपड़े को पहले सीधा खींचना है और फिर इस साइड खींचना है और इसको हम ऐसे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे देखिए आसन की सिलाई आ गई है। यहाँ से हम थोड़ा सा पहले ही इस सिलाई को ख़त्म कर देते हैं और ये सिलाई हम दूसरी साइड से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, कई बार सिलाई लगाते समय ऐसा होता है कि खींचने से टूट जाता है, तो इस तरीके से सिलाई लगाने से ये टांका टूटता नहीं है। तो देखिए, ये यहाँ से ज़्यादा तिरछा भी नहीं हुआ है और यहाँ से कोई कोना भी नहीं निकला है। ये सिलाई बहुत अच्छे से आई है। इसी तरीके से मैं दूसरे साइड की सिलाई लगा के दिखाती हूँ आपको। दूसरी साइड की सिलाई लगाने के लिए हमें इसका सहारा लेना होगा। जैसे हम यहाँ से इसको बराबर रखेंगे और इसको हम यहाँ से मोड़ देंगे। यहाँ तक हमारी सिलाई आई है पहले वाले पोंचे में, तो यहाँ पे हम ऐसे निशान लगाएंगे। सिलाई के लिए हमें इस तरीके का चाक खरीदना चाहिए। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है जो कि आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं और वीडियो आपको इस वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो देखिए, ये बहुत मजबूत चाक है। इस तरीके से हम इस चाक से निशान लगा सकते हैं और निशान लगाते वक्त ये टूटता नहीं है। ये निशान हमने लगा लिया है, इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे जैसे हमने पहले पोंचे पे लगाई थी। तो यहाँ से हम इसको पक्का कर लेते हैं और इसके बाद में हम उसी तरीके से यहाँ पे सिलाई लगाएंगे।
बस आपको यही ध्यान रखना है कि जैसे हमें सिलाई लगाते समय इस तरीके से सीधा खींचना है और फिर इसको ऐसे खींचना है, तो ये सिलाई लगने के बाद सिलाई टूटेगी नहीं खींचने से।
सिलाई लग रही है।
ये यहाँ से पहले वाली सिलाई आ गई है, हम इसके ऊपर यहाँ तक ले आएंगे। यहाँ से थोड़ी सी कटिंग कर देंगे।
हाँ।
तो देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगाई है। यहाँ पे जैसे दिक्कत आती है तो यहाँ पे सिलाई लगाते वक्त जैसे यहाँ से मुड़ जाता है poncha, ऐसे अंदर की साइड हो जाता है, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आई है इस तरीके से सिलाई लगाने से, और ना ही ये सिलाई खींचने से टूटती है। इस पे अच्छे से प्रेस भी हो जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपको अगले video में।